की अध्यक्ष kumari selja जी, हमारे आज के कार्यक्रम के मेजबान, आपके उम्मीदवार, mewat के विकास में जिनकी सबसे बड़ी भूमिका रही, हमारे भाई आफ्ताब अहमद जी, हमारे आदरणीय यहां से आपके लोकसभा के प्रत्याशी रहे आदरणीय कप्तान अजय सिंह जी, हमारे उम्मीदवार मोहम्मद इलियास जी, हमारे उम्मीदवार भाई मामन जी, हमारे उम्मीदवार हकीम हल्के से हमारे भाई इजराइल जी, सभी पिता के समान बुजुर्ग नौजवान साथी, मेरी मातृशक्ति। 21 तारीख को एक हफ्ते बाद आपको एक बड़ा फैसला देना, उस फैसले में Haryana के आगे का भविष्य का क्या रास्ता होगा, ये फैसला वो तय करेगा। 5 साल पहले Haryana वासियों ने बड़े आशाओं के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई। मनोहर लाल खट्टर जी Haryana के मुख्यमंत्री बने। आपने देखा इन 5 साल में इस सरकार ने क्या किया। इस 5 साल में इस खट्टर सरकार ने हर वर्ग को निराश करने का काम किया। Haryana को विकास की, भाईचारे की, खुशहाली की पटरी से उतारने का काम किया। एक कोई विकास की परियोजना नहीं बता सकते जो इन्होंने Haryana में इन 5 साल में शुरू कराई हो, या mewat में शुरू कराई हो, या Haryana किसी कोने में शुरू कराई हो। किसान को ठोकर मिली, ना किसान को दाम मिला, ना गरीब को सम्मान मिला, ना नौजवान को काम मिला। मैं बताना चाहता हूं, राहुल जी को बताना चाहता हूं, ये Haryana प्रदेश जो 2013-14 में देश में निवेश दर में और विकास दर में पूरे देश में सबसे आगे था। 5 साल की इस खट्टर सरकार ने इस Haryana प्रदेश को आज बेरोजगारी में देश में सबसे आगे पहुंचाने का काम किया। 28% बेरोजगारी, यूपी और बिहार से भी ज्यादा बेरोजगारी, और भारत सरकार की ये रिपोर्ट यूपी और बिहार से भी ज्यादा बेरोजगारी खड़ी हुई है तो Haryana के अंदर हुई है। ये खट्टर सरकार नहीं है, ये खटारा सरकार है। 21 तारीख को इसका हिसाब किताब आपको तय करना है। इस सरकार का काम कुछ किया नहीं, आपस में भाईचारे को, Haryana के भाईचारे को चोट पहुंचाने का काम किया, भाई को भाई से उलझाने का काम किया, कहीं धर्म के नाम पे, कहीं जात पात के नाम पे समाज को बांट के अपनी राजनीति सेकने का काम किया। इस सरकार ने दूसरा काम किया, घमंड में और अहंकार। ऐसा घमंड और ऐसा अहंकार उन्होंने नहीं देखा। ऐसा हो गया इनका अहंकार, नारा दे दिया 75 पार, 75 पार का नारा भी कुछ हद तक कर दिया इन्होंने साकार। पेट्रोल पहुंचा दिया 75 पार, प्याज भी पहुंचा दिया 75 पार, एक हफ्ते से टमाटर भी चल रहा है 75 पार, और कल से आलू भी पहुंचा दिया 75 पार।
एसडीओ की लिस्ट आई, एसडीओ की लिस्ट में 80 एसडीओ Haryana के लगे। Haryana के कितने बच्चे थे उसमें? 2। और बाहर के कितने बच्चे? Haryana से दूसरे प्रदेशों के बच्चे 78। एसडीओ की लिस्ट आई, 80 बच्चे लगे Haryana के, 2 बाहर के 78। वो नंबर भी है 75 पार। घमंड इनका पहुंच गया 7वें आसमान पर। इन्होंने किया ब्राह्मण समाज का तिरस्कार, फरसा उठाकर गुरु रविदास जी का मंदिर तोड़कर 600 साल पुराना इन्होंने किया दलित समाज का तिरस्कार। घमंड इनका पहुंचा हुआ है 7वें आसमान पर। और चलान ऐसे लगा दिए Haryana में, चलान इतने लगा दिए, मोटरसाइकिल जितनी है उससे दोगुने का चलान, चलान लगा दिया साधन पार, चलान लगा दिया साधन पार। Mewat वालों मौका है, बीजेपी को पहुंचाओ जमुना पार, फिर बनाओ अपनी सरकार, फिर बनाओ congress की सरकार, और फिर बनाओ राहुल गांधी जी की सरकार, ताकि हम दोबारा से Haryana को विश्वास के साथ, भाईचारे के साथ, खुशहाली के साथ, अमन चैन प्रेम के साथ, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई 36 बिरादरी 36 भाईचारा एक होके Haryana आगे बढ़ सके। congress की यही विचारधारा है और इस विचारधारा को mewat की एक एक सीट पे आपको वोट देनी है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
शुक्रिया एमपी साहब। अब मैं आपके बीच में हमारे बहुत ही सीनियर Haryana के नेता, Haryana congress कैंपेन कमेटी के अध्यक्ष और हमारे बीच में लोकसभा के उम्मीदवार रहे, जिनका आपको आशीर्वाद, जिनको आपने आशीर्वाद दिया था, उनको आमंत्रित करूंगा कि वो भी अपना संदेश आप लोगों को दे। कैप्टन अजय सिंह यादव जी।
आज यहां पर उपस्थित हमारे युवाओं की धड़कन, हमारे बहुत ही माननीय श्री राहुल गांधी जी।